नमस्ते मैं जैंटी और आप सब का फिर शेश्वागत करती हूं अपने चैनल में आज मैं बनाने जारी हूं मकर्शंक्रांती इस पेसेट वेस खिच्री बहुत ही सारी वेजिटेवन मैंने इसमें यूज किया दान चावन सब कुछ एक साथ एक बॉन में आपको मिन जाती है एधिटे एंजमी रिसीपी है आप इस खिच्री की रिसीपी को बनाकर ऐपने बच्चे को भी खिच्ञा सकते हूं ऄगर वहत ही जादे फायदे बनद होता है यह बच्छों के ली बैटें और इस मकर्शंक्रांती तो जरूर भी ट्रा municipality करना क्योंकि मकर्शंक्रांती में खिच्री सब के घर में बनती है और इस तरह से मैंने जो बता है इस तरह से अगर आप खिच्री बनाओगे तो बहुत हैं और टेश्टी खिच्री आपकी बनके तयार होगी तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ठाए करना और अपने अनुआ मेरे शाथ सेल करना अगर लेकिन यह मैंने यहां पर लिया एक कप लाइस यह चोटे और मोटे वाने चावन जो मार्केट में आपको इजनी मिन जाएंगे वह वाने हैं मैं सब्सक्राइब कि आप खिच्री में बासमति लाइस ना यूज करें आपके पास चोटे वाने चावन है तो आप यू वह क्यों चावने लिया है तो इसे मैं एक बड़ेवार में डान दीती हूं और शेम कपसे जिस यह worship मैंने alt-cup दान लिया है तो मैंने यह उड़त की दान नी चिनके वानई बिनना चिनके वान से खिर्दी बनती है अगर यह अ कर तो चावन और दान दोनों को हमें एक साथ मिक्स करेंगे अच्छे और इसे अब हम पानी में शोप करेंगे तो अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे नॉर्मन पानी शोप करके आधे से पून घंटे रख सकते हो बट अगर आपको जंदी फटाफट बनानी है तो इसमें आप गलं पानी दान दो तो मैं यहां पर इसमें गल्म पानी दन देती हूँ जिससे कि आउगा फटाफट फून जाएगी हमारी गाली शावन और दान तो अगर आपके पास टाइम की कमी हो तो इसमें आफट आफट गर्म पानी डान दो और ये पास से दस मिनट में चावन आपकी फून के तयार हो जाएगी तो मैं यहाँ पे गर्म पानी डान देती हूँ यह मैंने यहां पाने डान दिया है और अच्छे से हम अपनी चावन को पूरे पानी में Soap कर देंगे और इसे दस मिनट के लिए छोड़ देंगे तो इसे साइड में लग देते हैं तो यह देखिए 10 मिनट हो चुकिया और हमारी चावन दान अच्छे से Soap पानी शोप कर चुकी है और यह बहुत ही अच्छी तरह से फून चुकी है तो अब ढम अपने मन पसंद से कोई भी शब्जियां यूज कर सकते हो या फिल अगर इसमें से अपको कोई भी शब्जिया ना पसंद हो तो उसे भी आप स्किप कर सकते हो यह पुली टब्रव आफजनर है सब्जियां बट मैंने यहां भेज खिच्डि बनाई है तो इसमें आप जितने जादे सब्जी डारोगे उतनी अच्छी खिच्डि बनेगी तो मैंने साड़ी सब् हम चालते हैं the next process में I Spain oven you apple stimmt porka को थोड़ा सा गर्म होने ए है wa fundament always I can reflect and be a significance more useful उसके बाद मैं इसमें डानेंगे तोन भृषत टेस्टी बनतीर Donc और ही तो ये थोड़ी सी गर्म हो चुकी है उसके बाद मैं आधानऊंगि हाफ टेवन स्पून जीरा जीरे से बहुत अच्छी फ्लेवर आयागी और जीरे को थोड़ा सा चटक ने दें जब यह हमारी जीरा चटक जायागी फिर हम इसमें डानेंगे सब्जियां तो पहने मैं इसमें ये कोबी गाजर और जो हमारी मोटी सब्जियां जिससे पकने में तो फोड़ा टाइम लगता है वह मैं इसमें डान दे तुक गाजर को भी और बिंग्स मैंने यहां पर डान दिया है इसे मिक्स करके दो मिनाट फ्लाइब करनेंगे तो पहने इन तीनों सब्जियों को हम थोड़ी सी फ्लाइब करनेंगे फिर हम अपनी बांकी की सब्जिया मैं इसमें डानेंगे इसे दो मिनट फ्लाइब होने तो यह देफिये इस इन चाली सब्जी ओकर मैं नोम और करनें तो मैं इसमें बाकि जो सब्जियां इसारी सारी सब्जियां मैं यहां पर डान देती हूं तो यह देखिए मैं यहां पर सारी सब्जियां डान दी है और इसे अच्छे से मिक्स करनेंगे और सारी सब्जियों को नहीं पकाना है क्योंकि जब हम कुकर में सीटी डगाएंगे तो सब्जियां अपने आप पक जाती है तो य तो इसे की सब्जिया थोड़ी सी गंज आए और इसे मिक्स करके हम सारी सब्जियों को दो मिनट फ्राइ करनेंगे अब चाहो तो इसे अनग से भी सब्जियों को फ्राइ करके चैने के साथ पका सकते हो बड़ मैं साथ में कुकर में थोड़ा सब्जी ओ करना थोड़ा सबस बढ़ अन्चा को फ्राइ करनी हूं की जोलत नहीं है तो यह देखिए मसानों को भी मैंने दो मिनट फ्लाई कर निया है तो मशानने भी हमारी सब्जियों के साथ अच्छी तलव से फ्लाई हो चुकी है तो यह चावन दान जो हमने शोप करके रखी थी तो वह मैं आप सब्जियों में डान देती हूं तो यह साड चावन दान को सब्जियों में अच्छे से मिक्स कर देंगे तो यह देखिए मैंने चावन दान को सब्जियों में अच्छे से मिक्स कर लिया और इसके साथ सब्जियों के साथ भी हम चावन दान को एक से दो मिनट पका देंगे जिससे कि हमारी चावन भी थोड़ी सी फ्ला कर लिया है अब हमें इसमें पानी डानना है तो यहां से पेजो मेजर्मेंट कप हमने यूज किया था तो इस कप से हमें 6 कप पानी डानना है बट 6 कप हम साथ में नहीं डानेंगे तो यहां पे अभी मैं 4 कप पानी डान देती हूं तो यह देखिए मैंने यहां पे सीट दगने तायम बाहर से पानी निकन सकती है से जब हमारी कुक्त होगी फिर हम इसमें बाकी के पानी दानेंगे यहां पे मैंने चाल कप पानी दान के अच्छे से मिक्स कर दिया है अब कुकर का धकन लगा देते हैं और इसे 2 से 3 सीटी आने का वेट करेंगे तो कुकर में हाँ हमें 2 से 3 सीटी आंकना है तो यह देखिये शेशली शीटी आ चुकी है तो अब हम अपनी फिनेम अफ करदेंगे क्योंकि जादे हमें गनाना चावन कुछ जादे गनाना नहीं है तो बस हमें तीन सीटी में इसे ग्यास को आफ कर देना है और हम सीटी का प्रेशर निकनने तक वेट करेंगे तो यह आप देख सकते हो, हमारी कुकल की CC से प्रेशर निकन गई है, तो अब हम कुकल को खोण लेते हैं, तो यह देखिए, हमारी kheneri कितनी अच्छी बनी है, बोहती अच्छी तलह से पकी है, हमारी शारी सब्जियां भी बहुत अच्छी तलह से पकी है, बट यह अभी थोड़ी सी जादे सूखी है तो मैं इसमें दो कप पानी जो हमने अभी फोल कप पानी ही डाना था दो कप अभी बचा था तो वह मैं अभी इस स्टेज में डान देती हूँ और खिच्रियों में हम पानी को अच्छे से मिक्स करनेंगे अब चाहो तो यहाँ पर ग्यास रॉन करके थोड़ा सा खिच्री को बॉइट भी कर सकते हो बट मैं यहां नहीं कर लिए हूँ क्योंकि खिच्री अल्रेडी गर्म है इसमें पानी डानने से कोई फर्क नहीं पड़ रहेंगे और चंहते हम अपनी नेक्ट प्लासिस में और ब्हुत में तो फाइनन प्लॉसमें में तो उसमे ऐसली मेंं तलका नगाने यहां तलका अम kalau भी में हों तो यहां तरका पैन गर्म होने की साथ ही हम इसमें एक टेवन स्पून भरके घी दानेंगे घी दानने के बाद खिछलि का टेश्ट और भी जादे बढ़ जाते हैं तो घी जब तोली सी गर्म हो जाए तो यहां पे मैंने कान्यवाने मस्टोड सीड निया है तो ये मैं घी में डाद देती हूँ और ये बहुत जाद चटकती है इस विज़से मैं तलका पैन के उपर ये मैंने धकन डगा दिया है ये देखिए ये मैं सरसो हमारी चटक चुकी है तो इसके साथ ही मैं इसमें 6-7 कड़ी पता भी डाद दूँगी तो मैं करीब पता डाद दिया और ये हमारी तलका तयार है तो मैं गयास कीफ नेम आफ कर देती हूँ आप चाहो तो इसमें मिर्ची भी डाद सकते हो और फटा फटा हम अपनी कुकल की धकन खोड़ेंगे और इसमें ये तलका जो हमने चौक के रखी थी तो वह मैं खिच्री में डाद देती हूँ और इसे अभी हमें नहीं सर्फ करना है तलका डानने के वाद हमें कुकल की धकन बंद कर देनी है और इसे दस मिनट ऐसे ही छोड़ देना है इससे क्या होगा इससे जो हमने तलका डाना था घी का वह पूरे खिच्री में अच्छे से उसकी खुस्वू फैन जाएगी और हमा अदि का डानना के थे किती हब वहत ही जाथ है है तो सबकर्णन के देख सब्सक्राइब देक है कि टीक तो तो इसकंट भूर्त है कि अंक्ति सब्सक्री को करन kids, सकते हो या मैंने पापल और अचार के साथ सल किया है आप खिच्री को दही के साथ भी खा सकते हो वह भी बहुत ही जादे टेश्टी नगती है खाने में आप किसी भी चीज के खाए खिच्री हमारी बहुत हैंदी बनी है और यह खिच्री आप अपने बच्चे को भी खिंदा स सब्साइब